नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। अभी हाल में ShimlaAgreement हिंदुस्तान और pakistan के बीच में जो पीस की तरफ, शांति की तरफ जो एक बुनियादी प्रोसेस है, उस एग्रीमेंट के 50 साल पूरे हुए। 2 जुलाई 1972 को शिमला में बहुत देर रात एक नाटकीय तरीके से, जिसके बारे में मैं बाद में इस कार्यक्रम में जिक्र करूंगा, ये एग्रीमेंट साइन हुआ था। बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि हिंदुस्तान और pakistan के बीच के रिश्ते जो हैं वो उस पर हमेशा अभी भी प्रश्न चिन्ह लगे हुए हैं। तो हम ShimlaAgreement के रेलेवेंस, उसकी क्या इंपॉर्टेंस थी और वो किस तरह से हिंदुस्तान और pakistan के रिश्ते जो डिप्लोमेटिक और मिलिट्री टाइज हैं उसको किस तरह से शेप किए, उसके बारे में हम बात करेंगे। मेरे साथ बात करने के लिए आज हैं सुशांत सिंह, जो सीनियर फेलो हैं सेंटर फॉर पॉलिटिकल रिसर्च में और बहुत वरिष्ठ पत्रकार रह चुके हैं। 20 साल ये फौज में इन्होंने सर्विस भी की है, तो सही एक तरह से नेशनलिस्ट हैं क्योंकि फौज में इन्होंने सेवा की है। तो इसके बारे में बात करने के लिए सुशांत सिंह जी, मैं सबसे पहले शुरुआत करूंगा एक पर्सनल ShimlaAgreement के पर्सनल मेमोरी से। उस समय मैं प्री टीनेज ईयर्स में था और एक शहर में स्कूल जाता था जहां आर्मी भी थी, बंगाल बीईजी की हेडक्वार्टर होती थी रुड़की, वहाँ विश्वविद्यालय थी जो अब एक आईआईटी है, एक सीएसआईआर की एक लेबोरेटरी भी थी। तो एक तरह से इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्स का हब था और एक तरह से आसपास के गांवों के लिए एक मेजर ट्रेड हब भी था। तो एक तरह से माइक्रोकॉज्म ऑफ india हम यूं कह सकते हैं। सब तरह की बातें सुनने को मिलती थी, तो ज़्यादा समझ तो आती नहीं थी, लेकिन जो समझ में आई और ख़ासतौर से आर्मी के जो हमारे जो क्लास में जो दोस्त लोग थे स्कूल में, उन लोगों के बीच में एक निराशा भाव थी कि हिंदुस्तान ने एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ को स्क्वांडर कर दिया है, IndiraGandhi ने ये क्या कर दिया। सडनली IndiraGandhi ने 71 की लड़ाई जो हम लोग ब्लैकआउट के दौर से हम लोग गुजरे थे, तो एक सर्टन जो उत्साह और कि pakistan की नाक रगड़ दी गई है, वो जो एक पूरा जो कहानी जो बांग्लादेश की गठन हुई है। तो 50 साल बाद हम अगर कूलली और रैशनली हम अगर बात करते हैं तो क्या ऐसा लगता है वाकई IndiraGandhi ने कोई बहुत गलत कदम ले लिया था कि हमने जीत हासिल कर ली, ज़मीन कब्जा कर लिया, इंसान उनके पीओडब्ल्यू बना लिए और सब कुछ बिखर गया?
निरंजन, पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया कि आपने मुझे अपने कार्यक्रम पर बुलाया और आमंत्रित किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जहाँ तक शिमला समझौते की बात है, जिसके कि 50 साल अभी पूरे हुए हैं, ये कहना शायद गलत होगा कि मिसेस गांधी ने सब कुछ लुटा दिया। 1971 की लड़ाई के बारे में भारत के अंदर बहुत ज़्यादा भ्रांतियाँ हैं। उन्नीस सौ उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई में भारत की जो फौजी फौजी जीत हुई थी, जो मिलिट्री विक्ट्री है, वो सिर्फ ईस्ट pakistan में है। अगर आप देखें तो जनरल नियाज़ी जो सरेंडर करते हैं, वो सिर्फ ईस्ट pakistan की फोर्सेस का सरेंडर है, पाकिस, पूरी pakistan आर्मी का सरेंडर नहीं है। pakistan के वेस्टर्न फ्रंट पर हमारी लड़ाई बराबर की थी, कोई थोड़ा बहुत ऊपर नीचे ऊपर ऊपर नीचे की लड़ाई थी। दूसरी बात, जैसा कि निरंजन आपको याद होगा, 1971 से पहले और 1960 के दशक में pakistan में पाकिस्तानी फ़ौज ने एक थ्योरी डिवाइस की थी that the defence of the east lies in the west, कि जो पूर्वी pakistan है उसकी जो सुरक्षा है, उसकी जो रक्षा है, वो वेस्टर्न pakistan के थ्रू होगी, पश्चिमी pakistan के थ्रू होगी। और क्योंकि हम पश्चिमी pakistan से इतना अच्छा लड़ेंगे और हम इतना अच्छा घुस जाएंगे भारत के अंदर कि वो वहाँ पूर्वी pakistan में कुछ नहीं कर पाएगा। ये भी पूर्वी pakistan में पश्चिमी pakistan के प्रति नाराज़गी होने का एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा कारण था। तो जो परिप्रेक्ष्य है जिसमें कि जिसमें कि शिमला समझौता होता है, उस परिप्रेक्ष्य में भारत के जो स्ट्रैटेजिक एम्स थे 71 की लड़ाई में, वो बांग्लादेश को क्रिएट करना थे और वो बाद में उसमें एक, एक दो एम और जोड़े जाते हैं। अगर आप हक्सर के पेपर्स को देखें, डीपीधर की किताब को देखें, आप बाकी डॉक्यूमेंट्स को देखें जो एमईए के डॉक्यूमेंट्स हैं, तो दो एम बाद में उसमें जोड़े जाते हैं बांग्लादेश के बाद। दो एक एम होता है कि हम ऐसा कर दें कि भारत और pakistan के बीच में जो भी बातचीत है वो सिर्फ बायलेटरल रहे, द्विपक्षीय रहे, वो बहुपक्षीय बातचीत ना हो। क्योंकि उससे पहले आपको याद होगा उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई के बाद कैनेडी सरकार ने बहुत ज़्यादा दबाव डाला था हमारे ऊपर और वो बात शुरू हुई थी स्वर्ण सिंह और भुट्टो के बीच में। भुट्टो उस वक्त विदेश मंत्री होते थे, जिसमें उन्होंने कहा कि आप कि अब आप हारी हुई हारा हुआ देश है, आपको हमारी कश्मीर पर बात मान लेनी चाहिए। और उसके अलावा पैंसठ में जो होता है ताशकंद में, जहाँ पर कि शास्त्री जी जाके यहाँ पार्लियामेंट में कह के जाते हैं कि हम हाजी पीर नहीं देंगे, पर सोवियत यूनियन के दबाव के दौरान वो हाजी पीर वापस कर देते हैं pakistan को जब उनकी मृत्यु हो जाती है, जिसके बाद ताशकंद में। तो हमेशा से बाहरी ताकतों का बहुत ज़्यादा दबाव रहा था भारत और pakistan के ऊपर। तो दूसरा मकसद था कि बाहरी ताकतें जो हैं वो ना आए, pakistan और हिंदुस्तान के बीच में बातचीत, pakistan और हिंदुस्तान की समस्याएं आपस में ही बातचीत से सुलझें। और तीसरा एम था जो कि 1965 में शास्त्री ने भी ट्राई किया कि जो सीज़ फायर लाइन होती थी, जिसको कि अब हम लाइन ऑफ कंट्रोल बोलते हैं, जो कि 1948 में कश्मीर में सीज़ फायर लाइन भारत और pakistan के बीच में थी, उस लाइन को इस तरह से थोड़ा मॉडिफाई किया जाए कि वो भारत के लिए फ़ायदे की लाइन फ़ायदे की लाइन रहे। तो अगर आप जो वो स्ट्रैटेजिक एम्स को देखें तो उस स्ट्रैटेजिक एम के अंदर भारत ने ऐसा जो अपने एम सेट किए थे वो सारे एम उन्होंने अचीव किए।
अगर वो pakistan को पूरी तरह ह्यूमिलिएट कर देते, जैसा कि बहुत से लोग सोचते हैं कि किया जा सकता था, तो वो तो फिर जो प्रथम विश्व युद्ध के बाद वर्साई की ट्रीटी के दौरान हुआ, तो अक्सर अक्सर का कहा अक्सर ने कहा ये चीज़ कि हम नहीं चाहते कि ऐसा हो, और भुट्टो ना प्रधानमंत्री बनते pakistan में, ना pakistan में उन्नीस सौ तिहत्तर का संविधान आता, सेना उनको जमने एक दिन भी नहीं टिकने देती।
हम्म वो तो अक्सर पेपर में
जो ये हर कोई मान सकता है कि ये परफेक्ट एग्रीमेंट नहीं है, बट इसकी वजह से जो इम्परफेक्ट पीस भी आती है वो 50 साल बाद हमको ये बताती है कि इस एग्रीमेंट ने जो इसके टारगेट्स थे उनको काफ़ी हद तक ठीक तरीके से अचीव किया। क्या और ज़्यादा किया जा सकता था, ये विचारने वाली बात है। जहाँ तक नब्बे हज़ार कैदियों की बात है, उस पर दो ही चीज़ें कहना चाहूँगा। पहली बात है कि भारत जिनेवा कन्वेंशन का का, का सिग्नेटरी है, भारत तो उन सैनिकों को पकड़ के कहीं नहीं कुछ नहीं कर सकता था।
बिल्कुल सिग्नेटरी है।
दूसरी बात, मानेकशॉ ने बार बार जब वो पर्चे वहाँ पर गिराए और जब नियाज़ी को मैसेजेस भेजे हैं सोलह सोलह दिसंबर से पहले, तो उन्होंने साफ कहा है निया, निया, नियाज़ी को कि हम आपके लोगों को जेनेवा कन्वेंशन की तरह ट्रीट करेंगे, इज्जत से ट्रीट करेंगे और फॉलो करेंगे जो लोग आपके सरेंडर करेंगे। जब जब पूरी pakistan में pakistan की सेना को सरेंडर के सरेंडर के लिए मांगा गया।
बिल्कुल।
तीसरी बात, जो सरेंडर था दोनों ये पाकिस्तानी सैनिकों का, सैनिक सिर्फ अड़सठ हज़ार हैं उसके अंदर, बाकी उसके अंदर पुलिस वाले और सिविलियन एम्प्लॉयज़ भी हैं नब्बे हज़ार के अंदर, तकरीबन नब्बे हज़ार लोगों के अंदर। और तीसरी बात है कि ये जो सैनिक और ये थे, ये ये भारत और बांग्लादेश के पास जॉइंट तरीके से सरेंडर हुए थे, जॉइंट कमांड को। ये भारत में रह रहे थे, भारत में इनको रखा गया गिरफ्, गिरफ्तार करके, कस्टडी में थे पर जॉइंट थे।
हम्म हमारे कस्टडी में थे।
तो भारत pakistan हमेशा ये कहता था कि आप बांग्लादेश को अलग कर दीजिए और हमारे हमको भारत ने कहा नहीं, ये डिसीजन तो बांग्लादेश के साथ ही होगा, हम सिर्फ उन 600 सैनिकों को छोड़ सकते हैं जो कि वेस्टर्न फ्रंट पर लड़ाई में पर लड़ाई में पकड़े गए, हम बाकियों को बाकियों को हम सैनिकों को नहीं छोड़ सकते हैं।
वेस्टर्न फ्रंट में जो जी। बाकी हम
तो इसलिए सैनिकों को छोड़ना सैनिकों को नहीं छोड़ना कोई बहुत समझदारी की बात नहीं होती। उससे हमारी जो ग्लोबल रेपुटेशन थी उसको बहुत ज़्यादा डैमेज होता और ना ही हमको उस पर सोवियत यूनियन का भी सपोर्ट बिल्कुल बिल, बिल्कुल नहीं मिलता।
जी।
चौथी बात, ये नब्बे हज़ार सैनिकों के लिए भुट्टो पर कोई दबाव नहीं था। जैसा कि अक्सर ने अपने कागज़ों में लिखा है, भुट्टो ने उनको प्राइवेटली बोला और भुट्टो का खुद की लाइन है और भुट्टो इस तरह की बातचीत के लिए जाने जाते हैं। भुट्टो ने कहा कि भाई आप इन नब्बे हज़ार आदमियों को मेरी तरफ से गंगा में डाल दें, मेरे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पांचवी बात, ये सैनिक शिमला में नहीं छोड़े गए।
हम्म।
लोग ये भूल जाते हैं कि ये सैनिक अलग नेगोशिएशन के बाद 1973 अगस्त में छोड़े गए।
शिमला में जी।
19 दिन बात होती है बांग्लादेश, भारत और pakistan के बीच में, और 19 अगस्त 19 अगस्त 1973 में ये सैनिक छोड़े जाते हैं। शिमला में कोई भी छः दो दो या तीन पन्नों का ShimlaAgreement है जिसके अंदर छः पैराग्राफ हैं।
जी।
उन छः पैराग्राफ के अंदर पीओडब्ल्यूज़ का कोई जिक्र नहीं है, पीओडब्ल्यू वहाँ कहीं नहीं छोड़े गए।
ज़िक्र नहीं है।
तो इस तरह से ये मेरे दोस्त हैं धीरेन झा, वो हमेशा कहते हैं कि india में माइथोलॉजिस्ट पैदा हो गए हैं ख़ासतौर पे history के बारे में, और उनके एम्पलीफायर्स हैं। तो ये बहुत ज़्यादा माइथोलॉजिस्ट और उनके एम्पलीफायर्स का काम है कि ShimlaAgreement को एक तरीके से एक तरीके से दर्शाने की कोशिश, एक तरीके से वो military victory was was converted into a loss on the table कहने वाली हम्म। कहने वाली बात है।
देखिए, शिमला में तो कोहरा, चूँकि हिल स्टेशन है तो कोहरा बहुत होता है, तो ShimlaAgreement के ऊपर भी एक तरह से कोहरा छाया हुआ है पिछले पचास सालों से, तो काफ़ी उस कोहरा को आपने हटाया है। कुछ चीज़ें आपकी बातों से जो उभर के आई जिसके बारे में थोड़ी और चर्चा होनी चाहिए। जो हक्सर साहब ने कहा था कि ट्रीटी ऑफ वर्साई की जो रेफरेंस आती है उनके पेपर्स में, कि उन्होंने शायद इंदिरा गांधी को समझाया कि किसी भी राष्ट्र को एक नेशनल ह्यूमिलिएशन बोध नहीं होने देना चाहिए, अगर होता है तो ट्रीटी ऑफ वर्साई और इतिहास में जो देखने को मिला तो फासिज्म के ग्रोथ का एक पाथ, एक बुनियाद खड़ी मतलब बन जाती है एक तरह से। हिंदुस्तान में एक चीज़ देखने को मिल रहा है, हम लोग एक राजनीतिक दौर में गुजर रहे हैं, हालांकि फासिज्म नहीं कहा जा सकता, लेकिन बहुत लोगों के समाज शास्त्रियों का कहना है कि एक तरह से इंडियन फॉर्म ऑफ फासिज्म की तरफ हिंदुस्तान की राजनीति जा रही है और एक सेंस ऑफ नेशनल ह्यूमिलेशन, जिस ह्यूमिलेशन जो अतीत में या इतिहास में हमको देखने को मिलता है, ये एक कांस्टेंट रेफरेंस पॉइंट हमारे बीच में बनने को आता है। तो हक्सर साहब की जो बात थी वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि एक तरह से एक जो पॉलिटिकल रूलिंग पार्टी है हिंदुस्तान की, उसने एक जनता के बीच में एक नेशनल सेंस ऑफ ह्यूमिलेशन और की उसका बदला लेने की जो भावना है वो एक तरह से पैदा कर दी है, वो हमको लगता है। तो इसलिए इतिहास को हम पढ़ते हैं और उसमें इतिहास में हमको अचानक से कुछ कंटेम्प्रेरी इवेंट्स में हमको उसकी रेलेवेंस नज़र आती है। अगर हम रिविजिट करें जो ShimlaAgreement के पॉलिटिकल रिएक्शंस जो हुए थे, तो कुछ बड़े इंटरेस्टिंग देखने को मिलते हैं। मैं आज ही देख रहा था कि उस समय के पॉलिटिकल पार्टीज़ के क्या रिस्पॉन्सेज थे। तो सबसे पहले मेरा इंटरेस्ट था जनसंघ का देखना, क्योंकि आज भारतीय जनता पार्टी की प्रीसीडिंग पार्टी है। तो जनसंघ का जो रेजोल्यूशन था, दो रेजोल्यूशन थे, एक तुरंत जुलाई में उनकी वर्किंग कमेटी का और एक बाद में नवंबर में उनकी एग्जीक्यूटिव का। दोनों में जो आर्गुमेंट था कि वो एक तरह से rejection of Shimla agreement. Executive का रेजोल्यूशन था, उसका तो टाइटल ही था सेल आउट एट शिमला, और उसी रेजोल्यूशन में ShimlaAgreement का को स्क्रैप करने के लिए उन्होंने मांग की थी। अभी रिसेंटली इस सरकार के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं जयशंकर जी, उन्होंने भी काफ़ी क्रिटिकली ShimlaAgreement के बारे में एक अपने एक भाषण में उन्होंने बात कही। वहीं जनसंघ के के विपरीत जयप्रकाश नारायण, जो बाद में इंदिरा गांधी के सबसे बड़े क्रिटिक बनते हैं, वो सपोर्ट करते हैं। कम्युनिस्ट पार्टीज भी ट्रेडिशनली कंसिस्टेंटली ShimlaAgreement को सपोर्ट करते आ रहे हैं। यहाँ तक कि राजा गोपालाचारी, उन्होंने भी इंदिरा गांधी के वो का समर्थन किया था उस पर्टिकुलर प्रोसेस में।
तो ये आपको कैसा लगता है कि 50 साल बाद भी एक तरह से लोगों की जो पोजीशंस तब जो बन गए थे वही अभी भी बने आ रहे हैं क्या?
नीलांजन, ये बात आप मेरे से ज़्यादा बेहतर समझेंगे। दो बातें कहना चाहता हूँ। एक तो जो भारत के विदेश मंत्री हैं जयशंकर, उनके पिता ने ShimlaAgreement का स्वागत किया था।
जी जी।
वो सबसे बड़े एडवोकेट थे बांग्लादेश जाके और बांग्लादेश बना के बनाने के, और उन्होंने कभी नहीं
बाद में वाजपेयी जी भी लाहौर गए थे।
मैं वही कहना चाह रहा था कि उसकी उसको और जो भारतीय जनसंघ की जो पॉलिसी है और जो डिसीजन है उसको समझने के लिए आपको आरएसएस का रिजेक्शन ऑफ पार्टीशन, कि उन्होंने न पार्टीशन को कभी एक्सेप्ट नहीं किया और वो pakistan को एक्सेप्ट करना नहीं चाहते थे आरएसएस।
हाँ।
जनसंघ उस माइंडसेट से आ रहा है। जनसंघ का कहना है कि आप बिल्कुल pakistan पे कब्जा कर लीजिए, pakistan को उन्होंने तो कभी एक्सेप्ट ही नहीं किया उन्नीस पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, और उस रिजेक्शन उस रिजेक्शन से, उस आइडियोलॉजिकल माइंडसेट से ShimlaAgreement का रिजेक्शन आ रहा है।
जी।
पर अगर आप जब जब भारतीय जनता पार्टी सरकार में आती है, चाहे वो भारतीय जनसंघ हो जनता पार्टी के साथ या 1977 में या वीपी सिंह के साथ जब वो उन्होंने बाहर से सपोर्ट किया हो, या बाद में उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे छियानवे अट्ठानवे निन्यानवे में वाजपेयी जी जब प्रधान जब प्रधानमंत्री बनते हैं। ShimlaAgreement की सबसे खास बात क्या है? भारत ये कहता है कि वेस्ट pakistan जो है, जो कि अब pakistan है, इसकी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और सॉवरेंटी को हम एक्सेप्ट करते हैं और इसको हम टच नहीं करेंगे।
जी।
हमने बांग्लादेश बना दिया, अब इसको हम टच नहीं करेंगे।
ठीक।
यही चीज़ वाजपेयी जी करते हैं जब उन्नीस सौ अट्ठानवे में लाहौर जब बस यात्रा पर जाते हैं, जब वो जाकर जब वो जाकर वहाँ पर वो साइन करते हैं मीनार में और वो कहते हैं, तो सबसे बड़ा सबसे बड़ी बात ये होती है कि कि किसी आरएसएस के कार्यकर्ता ने, किसी भारतीय जनता पार्टी के लीडर ने ये अब एक्सेप्ट कर लिया है, मान लिया है कि pakistan अपने आप में एक इंडिपेंडेंट कंट्री है और जो हमने इतने पिछले पचास साल से हम अखंड भारत और पचास साल से जो हमने कहा है कि pakistan एक अलग मुल्क नहीं है, वो उसको वो वो बात अब रिजेक्ट हो गई है।
वही अखंड भारत की जब है।
तो वो तो एक तरह से उसी को आगे ले जा रहे हैं। जैसा कि मैंने पहले कहा, ShimlaAgreement का दूसरा जो पिलर है वो ये है कि बायलेटरल टॉक्स होंगे और पीसफुली बातें रिजॉल्व होंगी।
जी। बिल्कुल।
यही वाजपेयी जी ने कि थर्ड पार्टी कोई नहीं करेगा और पीस आपस में बात करेंगे।
ना युद्ध करेंगे और थर्ड पार्टी कोई नहीं लाएगा, आपस में बात करेंगे।
वाजपेयी जी के समय में यही होता है। अगर आप देखें लाहौर बस यात्रा होती है, मैं 1977 की बात ही नहीं कर रहा हूँ जब वो विदेश मंत्री है, और
एक और बीच में बहुत महत्वपूर्ण पंक्चुएशन आती है, वो है जिसकी चर्चा हम लोग कर रहे थे कि गुजराल साहब जब फॉरेन मिनिस्टर थे देवेगौड़ा के मिनिस्ट्री में और उसके बाद में प्रधानमंत्री बने थे, उस पीरियड में कंपोजिट डायलॉग प्रोसेस का को को फ्रेमवर्क सेटअप किया जाता है कि हम लोग इसी फ्रेमवर्क में बात करेंगे, जो एक तरह से ShimlaAgreement को थोड़ा सा शायद और शार्पली फोकस में लाया जाता है।
उसको उसको फॉलो करते हैं। बिल्कुल, ShimlaAgreement में जो मोडालिटीज़ मेंशन नहीं हो पाती हैं, जैसा कि आपने कहा, क्योंकि बहुत लास्ट मोमेंट पे साइन होता है, उन मोडालिटीज़ को एक तरह से वो जो कंपोजिट फ्रेमवर्क है, कंपोजिट टॉक्स का फ्रेमवर्क है, एजेंडा है जो, वो ला वो उसको एक तरह से शार्पन करके लेके लेके आ जाता है और वो 2014 तक चालू रहता है। जो कंपोजिट फ्रेमवर्क का डायलॉग, कंपोजिट डायलॉग का फ्रेमवर्क है वो 2014 तक चालू रहता है। वाजपेयी जी वाजपेयी जी ने जो मैंने कहा कि ShimlaAgreement के दूसरे पिलर में था कि कोई युद्ध नहीं होगा, आपस में बातचीत करेंगे। वाजपेयी जी ने उस बातचीत को जारी रखा, द्विपक्षीय बातचीत की, उन्नीस सौ अट्ठानवे में भी की, कारगिल की लड़ाई के बाद भी की, आगरा आगरा में भी की, उसके बाद भी सती सती लांबा जिनकी की अभी मौत हो गई, वो वो उनके एनवॉय थे और उसके साथ उन्होंने उसके बाद भी उसको आगे ले जाने की कोशिश की।
जी बिल्कुल। जी।
और जो बातचीत डॉक्टर मनमोहन सिंह ने आगे बढ़ाई 2004 के बाद, जिसमें कि four point four point agreement था, तो
तो फिलहाल जो हिंदुस्तान की सरकार है और जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, वो भी गए थे लाहौर, तो क्या उसी प्रोसेस को आगे ले गए लेने की कोशिश किए थे जब उनकी विजिट हुई थी बहुत ही नाटकीय तरीके से अफगानिस्तान से लौटते हुए एक स्टॉप ओवर किया था?
हाँ, शायद एक तरह से उस प्रोसेस को आगे भी लेके गए हैं, पर दूसरी तरह से उस प्रोसेस को आगे लेके नहीं गए हैं निरंजन। अगर आप देखें 2020 की की समर में जो लद्दाख में जब क्राइसिस शुरू होता है अप्रैल मई के बाद चीन के साथ, उसके बाद जब भारत pakistan pakistan से बातचीत करने की कोशिश करता है जिसलिए कि टू फ्रंट वॉर ना रहे और लाइन ऑफ कंट्रोल शांत हो जाए, तो भारत तो सीधे बात नहीं करता है pakistan से, भारत तो यूएई के थ्रू जाता है, संयुक्त अरब अमीरात के थ्रू pakistan से बात करता है, बायलैटरल को रिजेक्ट करके थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व करता है, जो कि संयुक्त अरब अमीरात के एम्बेसडर ने वॉशिंगटन में खड़े होकर कहा कि pakistan और कि भारत हमारे पास आया और हम हमने pakistan से उनकी बातचीत कराई।
हम्म। जी। तो बाइलैटरल का हम लोग तो तो हिंदुस्तान की सरकार ने एक तरह से बाइलैटरल प्रोसेस को ख़त्म करके ट्राई थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व किया।
बिल्कुल, जो गेन था बहुत बड़ा शिमला का, वो गेन एक तरह से निगेट किया, एक तरह से लूज किया हमने उस गेन को। अगर हम थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व करते हैं, कल को आप कमज़ोर होते हैं, चीन ज़्यादा मजबूत होता है, अगर चीन एज थर्ड पार्टी इन्वॉल्व होता है तो सोचिए उसका क्या, उसके क्या नतीजे हो सकते हैं।
जी। एक मैं अपने इंट्रोडक्शन में भी बोल रहा था कि 2 जुलाई को माना जाता है कि साइन हुआ था, लेकिन एक्चुअली टेक्निकली थर्ड जुलाई को हुआ था।
बारह चालीस
इसके पीछे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है, एनेक्डोट है। दरअसल बात फेल कर गई थी और फाइनली ये तय किया गया कि इंदिरा गांधी और भुट्टो एक लास्ट डिच एफर्ट करते हैं देर रात को, बहुत ही क्लोज एड्स के साथ। तो वो फाइनली करते करते जाके वो साइन हो जाता है, वो मतलब तय हो जाता है कि हम हम साइन करने के, लेकिन तब तक मध्य रात्रि हो चुका होता है, तो तीन जुलाई लग चुका है, तो साइन करना है। लेकिन उस समय डिस्कवर किया जाता है शिमला में कि कोई मीडिया के लोग हैं नहीं, सब अपने अपने होटल के कमरों में जा चुके हैं, डिनर करके जाके सो चुके हैं। यहाँ तक कि दूरदर्शन की क्रू भी नहीं थी। दूरदर्शन उस समय थोड़ा बहुत ही टेलीविज़न शुरू हुआ था, फिल्म्स डिवीज़न के भी क्रू थी, तो सब सो चुके थे। तो सबको उठा के वापस लाने में वो तीन जुलाई हो जाता है उस पूरे प्रोसेस में। तो ये एक बहुत ही एक इंटरेस्टिंग एनेक्डोट है ShimlaAgreement के बारे में।
बारह बजकर चालीस मिनट को साइन होता है और अगर आपको याद हो तो उस वक्त के अखबारों को क्योंकि जब आखिरी राउंड ऑफ मीटिंग होती है उस दिन शाम को, तो भारतीय जो डेलीगेशन है वो साफ जाके वो दे देता है कि ये टॉक्स ब्रेक डाउन हो गई हैं।
जी। जी। ब्रेक डाउन, बिल्कुल।
वो स्टेटमेंट वो pakistan को दिखा देता है वो लास्ट डिच एफर्ट से पहले, और कहता है टॉक्स ब्रेक डाउन हो गई और वही खबर मीडिया को लीक कर जाती है कि, कि टॉक्स ब्रेक डाउन हो गए हो गई है और टॉक्स का कोई नतीजा नहीं निक, नहीं निकल रहा है।
ब्रेक डाउन।
उसके बाद डिनर के बाद भुट्टो की तरफ से मैसेज आता है कि मैं मिलना चाहता हूँ इंदिरा गांधी से, वन टू वन मीटिंग होती है दस मिनट की, और उसके बाद उनके जो क्लोज एसोसिएट्स हैं वो आके साथ में बैठते हैं, और उसके बाद with minor changes third draft जो था भारत का, उस थर्ड ड्राफ्ट को थर्ड ड्राफ्ट को करके कर दिया जाता है।
तो क्या इंदिरा गांधी ने भुट्टो को कुछ मतलब कंसीड कर दिया था? मतलब भुट्टो ने पहल कदम करके मतलब आप जी।
नहीं, मैं मैं ये तो बिल्कुल, ये तो ये तो एक बहुत बड़ी मिथ है कि भुट्टो को कुछ कंसीड कर दिया था और भुट्टो को अंडर एस्टिमेट करती थी और भुट्टो ने उनको बेवकूफ़ बना दिया। आपको पता है भुट्टो को बहुत कहने की आदत थी, बोस्ट करने की आदत थी। आपको पता है उनकी ये रेपुटेशन थी कि वो बहुत ज़्यादा बोस्ट करते थे चीज़ों के बारे में। पर मैं आपको एक पत्र जो कि मिसेस गांधी ने अप्रैल उन्नीस सौ बहत्तर में लिखा ब्रेजनेव को, जिसमें कि वो भुट्टो के बारे में अपने विचार बताती हैं, तो उससे क्लियर हो जाता है कि भुट्टो उनको बेवकूफ़ नहीं बनाता।
जी। हम्म, बिल्कुल। जी।
And I quote, I quote Uh, about Bhutto, she wrote, I quote, he's a leader whose career so far casts doubts on his goodwill towards India and his devotion to peace.
हाँ।
It may be that recent events, events have infused in him a genuine desire to turn his back on the past and make a new start. But at the moment, we cannot regard this as more than a possibility. He should also be made to feel that such recourse to arms in future is bound to fail. It is in order to restrain him and his foreign friends from yielding to the temptation of choosing an adventurous course mm-hmm. in preference to a peaceful settlement that we should exert ourselves to build up our military strength. तो ये क्लियर है, 1900 अप्रैल उन्नीस सौ बहत्तर में साफ तौर पर वो कह रही हैं कि भाई भुट्टो को मैं बिल्कुल भरोसा नहीं है, भुट्टो ये है और इसको दबा के रखना है, हमको फौज को फौज को बड़ा करना है।
तो क्लियर है कि मतलब अपने
पर ये समझने वाली बात है, इस पत्र से पहले स्वर्ण सिंह जो भारत के विदेश मंत्री हैं वो रूस जाते हैं और इस पत्र के जवाब में भी ना ब्रेजनेव ना सोवियत यूनियन कभी भी भारत को ये नहीं कहता कि हम आपको मिलिट्री इतना मिलिट्री सामान देंगे, साजो सामान देंगे जिससे कि आपकी ताकत बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। क्योंकि मिस इंदिरा गांधी का ये कहना था कि उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई के बाद ये साबित हो गया है कि स्टेबिलिटी तभी रहेगी जब हम मिलिट्रीली pakistan से काफ़ी सुपीरियर रहेंगे, तभी हम अच्छी तरह बात कर सकते हैं। ShimlaAgreement इस परिप्रेक्ष्य में हो रहा है जहां पर सोवियत यूनियन आपको उस वक्त सपोर्ट नहीं कर रहा है। सोवियत यूनियन पोलैंड से यूएनएससी में वो भी एक रेजोल्यूशन भी घुसवाता है जिसमें कि जिसकी वजह से आपको वेस्ट pakistan पे काफ़ी चीज़ें कंसीड करनी पड़ती हैं। ये सारी बातें लोग भूल जाते हैं कि लड़ाई सोवियत यूनियन की वजह से जीती जाती है।
जी। अब एक बहुत महत्वपूर्ण चीज, ShimlaAgreement, ये तो है हिंदुस्तान की बात। ShimlaAgreement पे साइन करने का भुट्टो को क्या पे करना पड़ता है? वो तो फाइनली मतलब अल्टीमेटली उनकी गद्दी चली जाती है, उनकी ज़िंदगी भी चली जाती है, उनको कुछ ही सालों में एग्जीक्यूट कर दिया जाता है। तो क्या इसका ShimlaAgreement के साथ कोई लेना देना था?
बिल्कुल, ये तो हमेशा से जो भारतीय राजनयिक वहाँ पर उस उस वक्त रहे हैं उनका हमेशा मानना है कि क्योंकि क्योंकि पाकिस्तानी फ़ौज को लगा कि, कि भुट्टो ने बहुत ज़्यादा कंसीड कर दिया है, तो बायलेटरली इसको करके और एग्री करके लाइन ऑफ कंट्रोल को एक तरह से फॉर्मलाइज करके।
जी। तो मतलब हिंदुस्तान में जो बोला गया कि इंदिरा गांधी ने ज़्यादा कंसीड कर दिया, पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ को स्क्वांडर कर दिया, वो IndiraGandhi नहीं किया, लेकिन एक्चुअली प्राइस किसी को अगर पे करना पड़ा तो वो भुट्टो को करना पड़ा।
भुट्टो को, हाँ, पर भुट्टो के खाली खाली ShimlaAgreement ही उसका कारण नहीं था, उसके तो बहुत सारे कारण थे।
हाँ, लेकिन एक में एक एक
बट हाँ, ShimlaAgreement के बाद भुट्टो उसकी वजह से कॉन्स्टिट्यूशन ले आते हैं, pakistan आर्मी को ह्यूमिलिएट करते हैं, गुल हसन वगैरह के साथ जो जनरल गुल हसन वगैरह के साथ जो करते हैं, और उसके बाद सात साल के अंदर उनको लटका दिया जाता है।
जी।
पाँच साल वो पाँच साल वो सत्ता में रहते हैं, साढ़े चार पाँच साल, और सात साल सात साल बाद उनको फांस जिया लोग उनको जिया लोग उनको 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 फांसी दे देती है।
जी। उसके बाद उनको जियाउल हक आते हैं और उसके बाद उनको
तो pakistan के अंदर ShimlaAgreement को बहुत अच्छे तरीके से नहीं देखा जाता है, उसको एक तरह से सेल आउट देखा जाता है कि दबाव में किया गया और दबा और दब, और बहुत ज़्यादा दबा, दबाव में आके उन्होंने उस जो समझौता था उसको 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 एक्सेप्ट करना पड़ा।
जी।
पाकिस्तानी ShimlaAgreement की बात बहुत कम करते हैं करते हैं।
कम करते हैं।
वो आपने देखा होगा, वो कभी नहीं कहेंगे कि ShimlaAgreement या लाहौर डिक्लेरेशन, वो कहेंगे यूएन के रेजोल्यूशंस को फॉलो कीजिए उन्नीस सौ अड़तालीस।
हाँ, मुझे नहीं लगता कि जैसे हम और आप यहाँ पचास साल बाद ShimlaAgreement को डिस्कस कर रहे हैं, pakistan की मीडिया या फिर वहाँ की सिविल सोसाइटी इस चीज़ को बहुत पॉजिटिवली देख के बातचीत करेंगे। मुझे नहीं लगता है कि हो रही होगी उस तरह की कोई डायलॉग।
बिल्कुल बिल्कुल
मुझे तो कोई अभी तक आ, मिला नहीं, थोड़ा बहुत मैंने सर्च करने की कोशिश की। आखिरी सवाल, पचास साल हो चुके हैं, ShimlaAgreement से क्या रास्ता बना? आ, मतलब पूरी पीस का रास्ता बना, परफेक्ट पीस का रास्ता बना, या फिर जो एक कॉमनली यूज टर्म होता है इम्परफेक्ट पीस? और क्या इसी रास्ते से पे चलना चाहिए? हम लोग चाइना के साथ भी एक बहुत ही जटिल दौर से गुजर रहे हैं, तो क्या इम्परफेक्ट पीस की सर्च होनी चाहिए कम से कम भारत में अभी भी?
बिल्कुल Nilanjan, imperfect peace is better than no peace at all. मतलब इम्परफेक्ट पीस भाई, मतलब किसी भी दिन नहीं पीस ना होने से तो बेटर है।
जी।
आप क्यों चाहें कि सैनिक दूसरे के लड़ें और दो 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 मुल्क एक दो एक दूसरे के खिलाफ लड़ें। तो इम्परफेक्ट पीस की सर्च चाहे वो चीन के साथ हो, चाहे वो pakistan के साथ हो या किसी भी और मुल्क के साथ हो, बनिस्बत कि कोई पीस ना हो, उससे बेहतर है। पचास साल बाद देखने वाली बात है, जो मुझे लगता है कि ShimlaAgreement से अगर अब अब हमारे पास काफ़ी टाइम हो गया है, बीच में दोनों मुल्क न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स भी बन गए उन्नीस सौ अठानवे निन्यानवे में, तो सारी चीज़ें बदल गई।
हम्म। जी।
दो या तीन या चार चीज़ें हैं। पहली चीज़ है कि pakistan का कॉन्स्टिट्यूशन आता है संविधान उन्नीस सौ तिहत्तर का, जो कि अभी तक चल रहा है।
हम्म। जी।
pakistan में उससे पहले आपको पता हो चार या पांच संविधान बनने की कोशिश होती है, pakistan में नहीं चला। वो सीधे सीधे डायरेक्टली ShimlaAgreement से लिंक्ड है, भुट्टो के आने से लिंक्ड है और pakistan की मिलिट्री ह्यूमिलिएशन से लिंक्ड है।
बिल्कुल।
पहली चीज़, इससे pakistan में एक तरह की स्टेबिलिटी आई है, एक तरह का डेमोक्रेटिक नॉर्म और फॉर्मेट आया है।
बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल ठीक।
दूसरी चीज़, वेस्ट pakistan की एग्जिस्टेंस को एक्सेप्ट किया गया और सॉवरेंटी को एक्सेप्ट किया गया कि जो कि लाहौर में भी बाद में हुआ, उनकी एक तरह से जो इनसिक्योरिटी थी भारत के बारे में रिड्यूस नहीं, उसको रिड्यूस कर दिया, उसको काफ़ी हद तक कम कर दिया।
जी। उसको हमने सेटल कर दी,
वो इनसिक्योरिटी उन्होंने फिर भी है पर वो काफ़ी कम हो गई, काफ़ी दबा काफ़ी दबा दी गई। तीसरी चीज़, इसने एक तरह से लाइन ऑफ कंट्रोल को फॉर्मलाइज कर दिया, एक तरह के बॉर्डर में एक तरह की बाउंड De facto, not de jure but de facto, de facto border, de jure IB है कि सब मानते हैं कि यही है।
डी लेकिन डिफैक्टो है, सब मानते हैं। हाँ।
जब कारगिल में जब वो क्रॉस करते हैं तो ग्लोबली इंटरनेशनली यही आता है कि आपने क्यों क्रॉस कर लिया।
एग्जैक्टली जी बिल्कुल।
चौथी चीज़, इसने ये स्टैब्लिश कर दिया कि नेगोशिएशन से ही, बातचीत से ही हिंदुस्तान और pakistan के बीच में जो समस्याएं हैं वो सॉल्व हो सकती हैं। इन्होंने कहा कि आप कोअर्जन से, इम्पोजिशन से हम सॉल्व नहीं करेंगे या मिलिट्री मीन्स से हम इन चीज़ों को सॉल्व नहीं करेंगे, और बायलेटरली, बायलेटरलिज्म को एज अ प्रिंसिपल स्टैब्लिश कर दिया गया।
ही लेकिन अब खतरा ये कि हम लोग थर्ड पार्टी लेके आए हैं तो उसका आगे चल के उसको हमको रिकवर करना पड़ेगा दोबारा से india pakistan के डायलॉग प्रोसेस को बायलैटरल को टेबल पे फिर से लाना पड़ेगा।
और पीस को प्राइमेसी देनी पड़ेगी, नेगोशिएट करना पड़ेगा। जिस तरह से सती लांबा ने कहा कि आपको बातचीत तो करनी ही पड़ेगी, क्योंकि बातचीत से ही समाधान निकलेगा और बातचीत किसी चालाकी से नहीं बल्कि सीधे सीधे करनी पड़ेगी, जिससे कि इस पूरे साउथ एशिया में, इस पूरे सब कॉन्टिनेंट में, उपमहाद्वीप के अंदर एक तरह की शांति हो।
आपने बहुत अच्छी तरीके से इस पूरी बातचीत को कंक्लूड किया सुशांत सिंह, उसके लिए आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और NewsClick के इस कार्यक्रम में आने के लिए एक बार फिर से शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद नीलांजन आपका मुझे बुलाने के लिए।
तो ये थी ShimlaAgreement 50 साल बाद फुल राउंड अप सुशांत सिंह के साथ। धन्यवाद।